दोस्तों, मैं मंजू हल्द्वानी, उत्तराखंड से। दोस्तों, फूलों वाले पौधे तो हमेशा खूबसूरत दिखते ही हैं, जिनमें फूल आते हैं, पर ऐसे गर्मियों में बहुत सुंदर सुंदर प्लांट होते हैं जो फूल तो नहीं खिलते उन पे, या खिलते भी हैं तो बहुत सुंदर नहीं होते, पर उनके पत्ते बहुत खूबसूरत होते हैं। तो आज के वीडियो में आपको ऐसे खूबसूरत प्लांट की जिनको आप अपना गार्डन आप कलरफुल बना सकते हैं बिना फूलों के भी, ऐसे कौन से पौधे हैं उनके बारे में बताऊँगी, उनके नाम बताऊँगी और कुछ केयर टिप्स बताऊँगी। मैं आपको इक्कीस से ज़्यादा ऐसे पौधों के नाम बताऊँगी जो कि गर्मियों में बहुत अच्छी ग्रोथ करते हैं। गर्मियों से लेकर सर्दियाँ आने तक उनकी ग्रोथ बढ़ती रहती है, बहुत खूबसूरत दिखाई देते हैं। वैसे उनमें से कई पौधे बिल्कुल परमानेंट होते हैं, तो उनके बारे में विस्तार से आपसे बात करती हूँ। तो उससे पहले देखिए, ये गर्मी का सीजन चल रहा है, मई का महीना चल रहा है और यहाँ जेरेनियम आईवी देखिए कितनी सुंदर ब्लूमिंग हो रही है। ये सब केयर हम किस तरह से करते हैं प्लांट्स की, उस पर डिपेंड करता है। कलरफुल पौधों में सबसे पहला खूबसूरत पौधा दोस्तों, ये सबसे सस्ता भी होता है एक मायने में, और जो है इजी ग्रोइंग भी होता है और हमेशा चलता रहता है। इसको सब विंटर में भी मेरे यहाँ बहुत अच्छे कलरफुल रहते हैं, पर गर्मियों का तो इनको जगह जगह पर सब पॉट्स में ग्रो करने के लिए, छोटे पॉट बड़े पॉट में करने के लिए coleus बहुत सुंदर प्लांट होता है। इस तरह की जब इसमें सीड्स बनते हैं तो इनको तोड़ दिया जाता है। ये सीड्स में देखिए छोटे छोटे फूल खिलते हैं, इनकी खूबसूरती इतनी नहीं होती जितनी कि इनके पत्ते। अब आपको मैं इसे बहुत सारे कलर दिखाती हूँ, मैं इसे कलर कलेक्शन करती रहती हूँ। देखिए आप कितना सुंदर लग रहा है ये। अभी मैंने रेड कलर दिखाया था, अब मल्टी कलर एक साथ देखिए आप कितने सुंदर लग रहे हैं ये। ये देखिए रेड के बाद मल्टी कलर के बाद टोटल ग्रीन देखिए, थोड़ा सा येलोइशनेस होगी इसके अंदर। तो जहाँ डार्क कलर के coleus के बीच में आप कुछ ग्रीन coleus रख दीजिए तो और भी सुंदर दिखाई देते हैं। ये देखिए, ये कितने सारे कलर्स लिए। तो इस तरह coleus की बहुत सारी वैरायटी होती है जो बहुत सुंदर कटिंग से छोटी छोटी कटिंग भी इसकी लग जाती है। तो इसको लगाने का बहुत अच्छा समय, गर्मियों में ये फूलों से भी ज़्यादा खूबसूरत लगने वाले पौधे हैं। सेकेंड नंबर दोस्तों पोल्का डॉट आता है। पोल्का डॉट भी अपने आप में बहुत सुंदर होता है गर्मियों में। देखिए इनके निखार, देखिए इनके पत्ते में बहुत ज़्यादा सनलाइट इनको पसंद पसंद नहीं होती है। बीमारियों की बात करूँ तो इनके अंदर जो होता है लीफ कर्ल होने वाली बीमारी बहुत ज़्यादा होती है, तो इसलिए इसको नीम ऑयल का स्प्रे करना चाहिए। वैसे मेरा कोई नया प्लांट खरीदा नहीं है, सब पुराने ही प्लांट हैं। ये सीड से भी तैयार होता है और कटिंग से भी तैयार होता है। दोस्तों नेक्स्ट देखिए, गार्डन को खूबसूरत बनाने के लिए कलरफुल वाला गर्मियों में बहुत अच्छा निखार लेने वाला देखिए आप syngonium देखिए कितने सुंदर इनके पत्ते हैं। तो ये भी मेरा लास्ट ईयर का ही प्लांट है, बस विंटर इनको कम पसंद होते हैं और ये गर्मियाँ आते आते इनके पत्ते निखर जाते हैं। देखिए कितने कलर, coleus में भी कुछ डार्क रेड होते हैं पत्ते और कुछ के लीफ जो होते हैं हल्के रेड होते हैं। देखिए इसमें भी दो वेराइटी दिखा दी, वैसे वेराइटी बहुत सारी है इसके अंदर। अब दोस्तों इंडोर में रखने वाला प्लांट है ये, देखिए लिपस्टिक एग्लोनिमा साल भर रहते हैं, बहुत अच्छी ग्रोथ चल रही है, बहुत सुंदर प्लांट लगते हैं। ये देखिए क्या निखार है इनके रंगों में। अब इसके बाद जो है हम देखिए कलरफुल के दिखाती हूँ मैं आपको। calathia की वैरायटी होती है, इसको tricolor कहते हैं। तो calathia में भी बहुत सारी वैरायटी है। इसमें फर्स्ट देखिए tricolor, इसके एक साइड कलर एक ही होगा और दूसरी साइड जो होते हैं इस तरह से देखिए कितने पैटर्न बने हुए हैं। calathia में आपको ढेरों वैरायटी मिलेंगी। देखिए कितने सुंदर सुंदर लीफ है, क्या फूल लगते हैं इनके आगे। देखिए कलर देखिए बहुत सुंदर अपने आप में, देखिए इनके रंग।
अब ये भी देखिए, ये भी calathia की ही वैरायटी है। इस तरह calathia में बहुत सारी वैरायटी आती है। अब दोस्तों इसके बाद कलरफुल देखिए, रंग निखार देखिए, येलो और कितने सारे पैचेज लिए हुए ग्रीन के। तो ये जो है हमारे rubber plant है। rubber plant में तीन वैरायटी आती है, मैं आपको तीनों दिखाती हूँ। ये बहुत ही सुंदर प्लांट होता है, हर की हवा को शुद्ध करने के लिए भी, वैसे भी कलर की किसी जगह की खूबसूरती निखारने के लिए। सब में देखिए नई ग्रोथ आई हुई है। इसमें जो है नर्सरी में ये कलर आपको बहुत कॉमन देखने को मिलता है। आप देखिए इसमें कितने कलर हैं एक साथ। तो इस तरह rubber plant गर्मियों में अच्छी ग्रोथ करने वाले बहुत सुंदर प्लांट होते हैं, घर की हवा को शुद्ध करने के लिए भी लगाए जाते हैं। तो ये प्लांट जो है गर्मियों के लिए colourful plant के तौर पे आप लगाइए। दोस्तों ये तो बहुत कॉमन प्लांट होता है, पर इसकी खूबसूरती बहुत ज़्यादा होती है। और देखिए कितने सुंदर इसके पत्ते गर्मियों में जो है बहुत तेज़ सनलाइट से बचा कर थोड़ी सी शेड में रख देंगे तो इनके पत्तों का निखार और भी आ जाता है। वंडरिंग जू में बहुत सारी वैरायटी आती है। इसमें जिस जगह पर आप आजकल वंडरिंग जू में दोस्तों एक ग्रीन से थोड़ा सा उस टाइप की वैरायटी भी आने लग गई, पर ये वैरायटी आपको सब जगह मिल जाती है और बहुत सुंदर लगती है। ये देखिए, ये है स्वीट पोटैटो वाइन। ये भी गर्मियों में बहुत अच्छी निखार, कितना सुंदर ऐसा कलर होता है। वैसे इसमें ग्रीन और दो वैरायटी होती है, ग्रीन और इसको साथ लगाएं आप पर्पल कलर को तो खूबसूरती ज़्यादा निखरती है। दोस्तों ये देखिए बहुत सुंदर प्लांट है, तो इसको कहते हैं वाटरमेलन वाइन। ये इसी तरीके से नए नए पत्तों में कलर देखिए आप, जैसे जैसे गर्मी बढ़ेगी और थोड़ी सी शेड मिलेगी इसको, मौसम में गर्मी होगी और इस प्लांट को शेड में रखेंगे तो और अच्छे निखार आता है। अब आते हैं दोस्तों हमारे खूबसूरत परमानेंट प्लांट croton प्लांट। इनको कैसे भूल सकते हैं, ये तो बहुत अच्छे ग्रोथ करना से देखिए नए लीफ आए हैं। अपने प्लांट को बुसी बनाइए, ऊपर से पिंचिंग करिए। ये जैसे फ्लावर आया है ये सब मैं तोड़ देती हूँ, इनको इनको हटा देती हूँ और देखिए प्लांट ऐसी ग्रोथ करते हैं। तो इनमें डिफरेंट कलर होते हैं और इस समय इनकी खूबसूरती देखते ही बनती है। आप croton के बाद दोस्तों डिफरेंट टाइप के drecena आएंगे। डस्ट चढ़ी हुई है प्लांट्स पर क्योंकि हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा पानी नहीं आ रहा है। तो देखिए वैसे बहुत सुंदर प्लांट होते हैं, इसमें डिफरेंट वैरायटी आती हैं। ये तो drecena महात्मा की ही वैरायटी है और ये विक्टोरिया drecena है। ये देखिए बहुत कॉमन वैरायटी drecena की, बिना किसी केयर की, बिना किसी खाद की, बस थोड़ा बहुत पानी मिल जाए, ज़मीन में लगी है तो कोई केयर नहीं। तो ये drecena की एक वैरायटी। इस तरह से drecena बहुत सारी वैरायटी में मिलता है। इसी तरह दोस्तों कम फर्टिलाइजर में अगर आप चाहें कोई प्लांट लगाना और कम केयर में तो shenchisa, ये बहुत अच्छा प्लांट होता है। देखिए आप इसकी कलर, कोई विशेष केयर नहीं है, बस बहुत तेज सनलाइट से बचाना है तो ये भी गर्मी से लेकर बरसात तक इसकी खूबसूरती निखर के आती रहती है। इसके बाद दोस्तों आप देखिए ये रेड हो जाएंगे पत्ते। विंटर में इस प्लांट को बिल्कुल पसंद नहीं होता, इरेंथीमम कहते हैं। इरेंथीमम एक रेडिश और एक ये देखिए ब्लैकिश, इस टाइप के कलर में मिलता है। इसमें देखिए एक साइड कलर ऐसा होता है इनका। तो जैसे ही बारिश वगैरह होंगी तो और भी इनकी खूबसूरती निखर के आती है। दोस्तों ये बहुत सुंदर प्लांट गर्मी में बहुत अच्छी ग्रोथ करते हैं। ये देखिए ये जो मोंकी टेल की वैरायटी कहते हैं हम, वो कॉपर प्लांट होता है और इसके पत्ते बिल्कुल कॉपर जैसे होते हैं, इसलिए देखिए ये बहुत सुंदर colourful plant के तौर पर अपने गार्डन में हम इस समय गर्मियों में ग्रोथ इसकी अच्छी ले सकते हैं। कॉपर प्लांट के बाद दोस्तों मैं आपको अपना बिगोनिया का प्लांट दिखाती हूँ। दोस्तों ये परमानेंट बिगोनिया है, पूरी साल चलते हैं। देखिए सिल्वर कलर का है, कितना सुंदर बिगोनिया है ये।
ये देखिए, ये पत्तों की खूबसूरती के कारण ही बिगोनिया लगाए जाते हैं, कितना सुंदर लग रहा है देखिए ये भी। और अब ये देखिए एक बेगोनिया की वेराइटी ये भी है और इसमें देखिए फूल भी आ रहे हैं। ये देखिए बहुत सुंदर फूल आए हुए हैं, देखिए ये पर छोटे छोटे फूल आते हैं इनके अंदर। तो बिगोनिया बहुत सुंदर प्लांट, कलरफुल, इनके क्योंकि इन फूलों से इनकी खूबसूरती नहीं, इनके पत्तों से इनकी खूबसूरती होती है। देखिए इसी तरह दोस्तों ये बॉल्बियन भी होता है, ये तो बस एक गुड़िया के बाल सा दिखता है। इसमें बस छोटे सी जगह कहीं रखिए तो बहुत जल्दी जो है बरसात आता है तो, तो ऐसे पॉट भर जाते हैं कि आपको उखाड़ उखाड़ के फेंकने पड़ते हैं ये। तो ये बॉल्बियन भी भी एक colourful plant होता है। अब आता है दोस्तों हमारा बहुत ही इजी ग्रोइंग प्लांट होता है बोट लिली की वेरीगेटेड वैरायटी। ये देखिए कितने सुंदर इनके कलर निखर कर आते हैं। सर्दियों में इनको धूप पसंद होती है, गर्मियों में इनको थोड़ा सीड पसंद होता है। तो एक से अनेक बनाने वाले प्लांट के तौर पर भी ये प्लांट बहुत सुंदर प्लांट होता है। दोस्तों गर्मियों में खूबसूरत पत्तों वाले प्लांट के तौर पे आप कैलेडियम को नहीं भूल सकते। कैलेडियम में बहुत सारी वैरायटी आती है, जो मैं आपको दिखा रही हूँ देसी वैरायटी हालांकि, पर मेरे पास जो है हाइब्रिड वैरायटी भी है। धीरे धीरे उनमें अंकुरण हो रहा है। मेरे पास जो है मैं इस साल कोई नहीं खरीदी है, मुझे कैलेडियम अति पसंद है तो जो मिल सकता है मैं इसको कलेक्शन करती हूँ। मेरे जो है सबसे पहले स्प्राउट जो है मेरी देसी वैरायटी में आ गए, कुछ कुछ इसमें भी जो है बहुत ज़्यादा मेरे को लगता है कि हाइब्रिड का वो आ गया है। तो ये सब मेरे पास पुराना कलेक्शन है। मैं अब नए मेरे जैसे अंकुरित होते हैं मैं उनको पॉट देना शुरू करूँगी। तो पहला जो है कैलेडियम को भी रंगीन पत्तों के लिए, खूबसूरत पत्तों के लिए अपने गार्डन में शेड में लगाने के लिए बहुत अच्छा प्लांट होता है। दोस्तों अगर आप छोटी छोटी बोतलों में प्लांट वगैरह लगाना पसंद करते हैं तो उसके लिए पर्पल हार्ट का एक ऐसा प्लांट होगी, बहुत जल्दी से कटिंग से तैयार होता है इस समय। और कलर देखिए इसके, तो हम ग्रीन लीव्स वाले प्लांट के बीच में इस प्लांट को लगाते हैं तो इनकी खूबसूरती और भी निखर कर आती है। दोस्तों नेक्स्ट जो है आप इनको चाहे तो वेरीगेटेड कहें या फिर कलरफुल कहें, मैं इनको वेरीगेटेड ज़्यादा कहती हूँ। तो ये जो है फाइकस की वैरायटी आपको देखिए, star light ficus, star ficus और ये देखिए ये है tricolor, ट्रायंगुलर फाइकस कहते हैं इसको, ट्रायंगुलर। देखिए इसके पत्ते बिल्कुल ट्रायंगल शेप होते हैं तो बहुत अच्छी ग्रोथ करते हैं और सुंदर लगते हैं इस समय। के बाद आते हैं हमारे खूबसूरत जो है स्नेक प्लांट। देखिए ये भी बहुत अच्छी ग्रोथ करते हैं और इनके कलर भी निखर के आते हैं। ये देखिए येलो स्टेप और ये गोल्डन वाले जो होते हैं बहुत सुंदर लगते हैं। अब देखिए रेडिशनेस लिए हुए हमारे सकुलेंट कितने सुंदर लग रहे हैं। कोई गर्मी का इनको ऐसा नहीं है कि गर्मी में बिल्कुल ख़राब हो गए हैं, आप जैसे केयर करते हैं। कुछ हार्डी वेराइटी भी होती हैं। ये देखिए आयोनियम कीवी की वेराइटी बिल्कुल रेडिशनेस ली हुई है, कितनी सुंदर लग रही है। इसके बाद आते हैं हमारे अरेलिया के प्लांट, बहुत सुंदर गर्मियों में ग्रोथ करते हैं। देखिए कितने ये सर्दी भर भी ऐसे दिखाई देते हैं अगर आप इनकी सही तरह से केयर करते हैं। तेज जो रात की ठंड होती है उनसे बचते हैं। तो तो दोस्तों आज मैंने आपको बहुत सारे प्लांट के नाम बता दिए। इसके अलावा दोस्तों आयरिसिन होता है एक, वो मेरे पास इस समय ख़त्म हो गया है, इस ख़त्म हो गया था लास्ट ईयर, तो वो नहीं बचा पाई मैं उसको। तो वो भी एक प्लांट है, बहुत सुंदर वैरायटी, गर्मी में colourful plant के तौर पर। तो उसके अलावा मैंने अधिकांश प्लांट के नाम आपको बताए और अब ये सुंदर खूबसूरत जो दिखा रही हूँ coleus के साथ आज का वीडियो समाप्त करती हूँ। फिर मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।